लहार एसडीएम की अध्यक्षता में विगत कई दिनों से चल रही बैंक प्रबंधन और व्यापारियों के बीच अनबन पर हुई सुलह हुई नाकाम। यूको बैंक प्रबंधन और नगर के आड़ती लाइसेंसधारियों के बीच उठे असंतोष से उपजे गहरे विवाद से नगर की आम जनता के साथ किसानों के बीच संघर्ष की स्थिति बन गई है। पक्ष विपक्ष के राजनीतिक नेताओं के द्वारा इस पर राजनीति चरम पर है। पिछले दिनों भी पहले इस प्रकरण को लेकर सत्ताधारी पक्ष और विपक्षी कांग्रेस नेताओं के साथ किसान क्षेत्रीय किसानों के द्वारा अपनी समस्या को लेकर थाना दबोह में ज्ञापन देकर जल्द से जल्द मंडी खुलवाने का आग्रह किया गया था। इसी बीच विवाद गहराता देख दबोह आलमपुर कृषि उपज मंडी के आला अधिकारियों ने व्यापारियों को मंडी खुलवाने के लिए लिखित आदेश व्यापारियों के प्रतिष्ठानों पर चस्पा कर दिया और उसमें ये स्पष्ट बताया गया कि यदि व्यावसायिक प्रतिष्ठान नहीं खोले गए तो उन पर कार्यवाही की जाएगी। इससे व्यापारियों में रोष उत्पन्न हो गया। व्यापारियों का पक्ष जानना चाहा तो उन्होंने बताया कि जब हमारे पास पैसा ही नहीं होगा तो हम किसानों को क्या देंगे। हमें बैंक समय पर पैसा नहीं दे रही है और पैसे निकलवाने के लिए निवेदन किया जाता है तो बैंक कर्मी अभद्र व्यवहार करते हैं। बैंक प्रबंधन के द्वारा भिंड कलेक्टर के नाम से झंडा दिवस के लिए 11-11 हजार रुपए व्यापारियों से धन उगाही के लिए दबाव बनाया जा रहा है। ऐसे में हम क्या करें। यूको बैंक प्रबंधन के द्वारा दबोह थाने में आरती व्यापारियों के विरुद्ध शिकायती आवेदन देकर बताया गया कि इन व्यापारियों के द्वारा बैंक में कर्मचारियों के साथ अभद्रता की गई है और शासकीय कार्य में बाधा की गई है। मामला तूल पकड़ गया है। ना ही व्यापारी अपने सम्मान की खातिर झुकने को तैयार है और ना ही बैंक प्रबंधन। व्यापारियों के द्वारा लगाए गए गंभीर आरोप पर अपनी गलती स्वीकार करने पर ऐसी स्थिति में शादी समारोह, इलाज, खेतों में खाद बीज और अन्य पारिवारिक खर्च के लिए किसानों को अपने अनाज बेचने में परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। दबोह उप मंडी व्यापारियों और यूको बैंक मैनेजर के बीच चल रही खींचतान को दूर करने के उद्देश्य से सामंजस्य बैठाने के लिए Lahar SDM RA Prajapati, Daboh circuit में व्यापारियों के प्रतिनिधि मंडल के प्रमुख संजय गुर्जर और यूको बैंक प्रबंधन कौरव के बीच बंद कमरे में घंटों बैठक कर मामले को रफा दफा करने की मशक्कत की, लेकिन वार्ता विफल रही। उसका कारण यूको बैंक प्रबंधन के द्वारा दबोह थाने से व्यापारियों के लिए डाले गए शिकायती आवेदन को वापस लेने पर स्वीकृति प्रदान न करना है और व्यापारियों के द्वारा बैंक प्रबंधन से बैंक कर्मियों को सम्मान सुरक्षित रखने के लिए माफी ना मांगना और दोषी बैंक कर्मियों को यहां से हटाने की मांग पर अड़ना है। इन सब के कारण दबोह मंडी में खुलना अब असंभव है। जब तक स्वयं कलेक्टर साहब और यूको बैंक के आला अधिकारी के द्वारा इस मामले को नहीं सुलझाया जाएगा तब तक ये प्रकरण उलझा ही रहेगा।
यहाँ किस कार्य के लिए आए हैं आप?
गल्ला ले आए थे और खाद खरीदन आए थे। मंडी बंद है,
तो इसकी जानकारी की आपने क्यों क्यों बंद है?
हमने जानकारी नहीं करी।
सारक के समय पे विवाह, शादी, लगन, फलदान तमाम महत्वपूर्ण कार्यक्रम चल रहे हैं तो किसान एक एक पैसे के लिए मोहताज है। व्यापारी, मंडी व्यापारियों ने बिना सूचना दिए अचानक शनिवार को हड़ताल कर दी। तमाम किसान परेशान होते रहे और उस दिन से आज तक परेशान हो रहे हैं। यहाँ तुलाई की व्यवस्था कराई जाए। अगर ये व्यापारी तुलाई नहीं कर रहे हैं तो शासन वैकल्पिक व्यवस्था करे, इनके विरुद्ध कार्रवाई करे, इनके लाइसेंस नष्ट करे। हम
आज जो आपने ज्ञापन दिया है, कितनी मांगे हैं, क्या ज्ञापन में आपने आज बिंदु रखे हैं शासन से?
नहीं,
ज्ञापन
उसमें ये है कि पक्षपात भी हो रहा है राजनीतिक तरीके से। क्या पक्षपात हो रहा है कि किन्हीं लोगों का मस्का गल्ला भी तुल रहा है और चोरी छिपे, अच्छा, और फिर पेमेंट भी नहीं मिल रहा है। उनने की 15 दिन में पेमेंट ले लेना और अपने लोगों का तोल रहा है वो गल्ला, जो अपने उनके लोग नहीं है माना राजनीतिक तरीके से, वो उनको मना कर देते कि नहीं यहाँ तुलाई उलाई सब बंद है। चोरी छिपे गल्ला क्यों तुल रहा है? या तो सामने तोले या फिर और किसान को तुरंत पेमेंट दिया जाए, 15 दिन का वो नहीं किया जाए इंतजार। इसलिए हम लोग यहाँ उपस्थित हुए।
नगद पैसा मांगा तो 2% मांगती।
नहीं, व्यापारियों का ये आरोप है कि उन्हें बैंक से पैसा नहीं मिल रहा है,
नहीं,
उससे हमें क्या लेना देना है?
बैंक जब नहीं मिल रहा है तो हम पैसा कहाँ से दें?
वो बैंक में जाके झगड़ा कर रहे हैं, ऐसा कोई बात नहीं है।
अगर व्यापारियों का आरोप है, अगर नगद पैसा।
मेरा।
देखिए, ऐसा है कि दबोह ब्रांच मैनेजर जो यूको बैंक में है सोनू करम, उन्होंने सभी व्यापारियों से 11-11 हज़ार रुपये जो है झंडा दिवस के लिए मांग की थी, जो हम लोगों ने नहीं दिया था। उसी के कारण ये बैंक मैनेजर हम सब व्यापारियों को परेशान कर रहे हैं। एक झूठा मुकदमा के लिए उन्होंने एक आवेदन दे दिया थाने में, जो शासकीय कार्य बाधा जैसे आरोप हम उन लोगों के ऊपर लगाए गए हैं। तो एसडीएम साहब से हम लोगों ने बात रखी कि साहब ये हमसे वसूली करी जा रही है और जो पैसा जो बाहर से मंगाया जाएगा उसका पैसा भी हमें 6,000 रुपये गाड़ी के हिसाब से देना पड़ेगा। तो अब उन्होंने बैंक मैनेजर को बुलाया तो वो तो मना कर रहा है कि साहब हमने नहीं कहा ऐसा, लेकिन ऐसा नहीं है, आप उसकी सीसीटीवी फुटेज निकलवाइए तो सारी चीज़ सामने आ जाएंगी, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
बैंक मैनेजर द्वारा क्या सामूहिक रूप से आपके मंत्री मतलब व्यापारियों से इस चीज़ की मांग रखी गई थी?
हाँ, बुलाया था उन्होंने मीटिंग के लिए हमारे 29 तारीख को।
आपके साथ उस समय कौन कौन था?
हमारे साथ सारे व्यापारी थे, सारे गल्ला व्यापारी थे।
अपने उनके प्रतिष्ठानों के नाम,
अब प्रतिष्ठान के नाम तो जो है अलग अलग हैं, वो तो हम आपको ऐसे नहीं बता पाएंगे।
व्यापारियों के नाम?
व्यापारियों के राजू बिचपुरिया जी थे, जैसे मनीष गुप्ता जी थे और अंकित अग्रवाल जी थे, राजीव कुशिया जी थे और मैं स्वयं था
तो जब उनके द्वारा झंडा दिवस के लिए मांग की जा रही थी तो आपने क्या कलेक्टर साहब से संपर्क स्थापित करने की कोशिश की?
जी। भैया, व्यापारी किसी के दरवाजे नहीं आता, व्यापारी बड़ा डरा हुआ रहता है, वो तो वहीं के यहीं अपनी बात ख़त्म कर लेता जो भी होता। भाई कलेक्टर साहब के पास हम लोग क्यों जाएंगे, उन्होंने तो हमसे कहा नहीं, मैनेजर ने कहा तो उनका हमने खंडन कर दिया कि हम नहीं दे पाएंगे।
उन्होंने इस चीज़ की मांग की है, ऐसा व्यापारी बता रहे हैं झंडा दिवस के लिए 10-11 हज़ार रुपए की।
काय की मांग की है? नहीं, कलेक्टर का ऐसा कोई आदेश नहीं। कलेक्टर क्यों आदेश दें?